Once again welcome to another video. मैं हूं पीके वैद्य, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम आपको पढ़ाएंगे होम्योपैथी चिकित्सा के बारे में। होम्योपैथी चिकित्सा के जो वैकेंसी आई हुई है उसके लिए तैयारी हमारे चैनल पे चल रही है। तो जो लोग नहीं तैयारी कर पा रहे हैं वो हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं और अपनी तैयारी को जो है मजबूत कर सकते हैं। हमारे चैनल पे पेड बैच भी चलाया जा रहा है, तो जो लोग पेड बैच लेना चाहते हैं वो भी जो है ले सकते हैं, हमसे संपर्क कर सकते हैं। होम्योपैथी चिकित्सा पद्धति के जनक थे, होम्योपैथी चिकित्सा पद्धति के जनक थे, तो इसका कौन सा विकल्प सही होगा? इसका बी विकल्प सही होगा, डॉक्टर हैनीमैन। क्या होगा? डॉक्टर हैनीमैन थे, होम्योपैथी चिकित्सा के जनक थे। होम्योपैथी के आविष्कारकर्ता का पूरा नाम क्या है? होम्योपैथी के आविष्कारकर्ता का पूरा नाम क्या था? प्रश्न नंबर दो का विकल्प सी सही होगा, डॉक्टर फ्रेडरिक सैमुअल हैनीमैन। इनका पूरा नाम जो था ये आप लोग याद कर लेंगे। प्रश्न नंबर तीन देखेंगे। प्रश्न नंबर तीन में दिया हुआ है डॉक्टर हैनीमैन का जन्म किस सन में हुआ था? प्रश्न नंबर तीन का बी विकल्प सही होगा, 1755 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। डॉक्टर हैनीमैन का जन्म किस देश में हुआ था? प्रश्न नंबर चार का बी विकल्प सही होगा, जर्मनी में हुआ था। कहाँ हुआ था? जर्मनी में। प्रश्न नंबर पाँच देखेंगे। प्रश्न नंबर पाँच दिया है कि डॉक्टर हैनीमैन किस चिकित्सा पद्धति के चिकित्सक थे? डॉक्टर हैनीमैन किस चिकित्सा पद्धति के चिकित्सक थे? प्रश्न नंबर पाँच का ये विकल्प सही होगा, होम्योपैथी चिकित्सा पद्धति के चिकित्सक थे। प्रश्न नंबर छः देखेंगे, होम्योपैथी का जन्म वर्ष कहलाता है। होम्योपैथी का जन्म वर्ष कहलाता है। प्रश्न नंबर छः का सी विकल्प सही होगा, यानी कि 1855 ईस्वी, 1855 ईस्वी जो है इसका विकल्प सही होगा। प्रश्न नंबर सात देखेंगे, होम्योपैथी के मूल सिद्धांत मुख्यतः कितने हैं? होम्योपैथी के मूल सिद्धांत मुख्यतः कितने हैं? प्रश्न नंबर सात का डी विकल्प सही होगा, यानी कि सात हैं। कितने हैं होम्योपैथी चिकित्सा के मूल सिद्धांत? सात हैं। प्रश्न नंबर आठ देखेंगे, डॉक्टर हैनीमैन ने होम्योपैथी के मूल सिद्धांत का प्रथम बार प्रकाशन कब किया? प्रथम बार प्रकाशन कब किया? आठवें नंबर प्रश्न का बी विकल्प सही होगा, 1855 ईस्वी में इन्होंने प्रकाशन किया। प्रश्न नंबर नौ देखेंगे। नौ नंबर प्रश्न में दिया है कि औषधि परीक्षा होम्योपैथी के किस सिद्धांत में समाहित है? प्रश्न नंबर नौवें का डी विकल्प सही होगा, इसे आप लोग टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर दस देखेंगे। प्रश्न नंबर दस दिया है कि होम्योपैथी के किस सिद्धांत के अनुसार एक बार ही औषधि दी जाती है। दसवें नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा आप लोग बताएंगे। प्रश्न नंबर दस का सी विकल्प सही होगा, law of simplex. Law of simplex यानी सी विकल्प आपका सही हो जाए। प्रश्न नंबर ग्यारह देखेंगे। प्रश्न नंबर ग्यारह में दिया है कि होम्योपैथी के समागम के को समान से ठीक करने का कौन सा सिद्धांत है। ग्यारह नंबर प्रश्न का ये विकल्प सही होगा, सभी लोग टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर बारह देखेंगे, बायोकेमिस्ट्री के आविष्कारकर्ता कौन थे? बायोकेमिस्ट्री के आविष्कारकर्ता कौन थे? प्रश्न नंबर बारह का ये विकल्प सही होगा, डॉक्टर सुसरल जो थे ये जो है इनके आविष्कारकर्ता थे, इसे आप लोग टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर तेरह देखेंगे, फास्फेट वर्ग का तंतु लक्षण है। फास्फेट वर्ग का तंतु लक्षण है। तेरह नंबर प्रश्न का डी विकल्प सही होगा, यानी कैलीफोरिकम, कैलीफास्फोरिका, फेरस फास्फोरिकम और उपयुक्त सभी, तो इसका डी विकल्प सही होगा, उपयुक्त सभी नोट कर लेंगे। प्रश्न नंबर चौदह देखेंगे। चौदह नंबर प्रश्न में दिया हुआ है फास्फेट वर्ग की बायोकेमिकल औषधि कितनी है। चौदह नंबर प्रश्न का डी विकल्प सही होगा, पाँच। कितनी है? पाँच है। फास्फेट वर्ग की बायोकेमिकल औषधि कितनी है? पाँच है। प्रश्न नंबर पंद्रह देखेंगे, फास्फेट वर्ग की बायोकेमिकल औषधि कितनी है। प्रश्न नंबर पंद्रह में बी विकल्प सही होगा, तीन। कितनी है? तीन होगी। प्रश्न नंबर सोलह देखेंगे, फ्लोराइड वर्ग की बायोकेमिकल औषधियाँ कितनी हैं। फ्लोराइड वर्ग, फ्लोराइड वर्ग में एक होगा, ये विकल्प सही है। सल्फेट वर्ग में तीन है और फ्लोराइड वर्ग में एक है, इसे आप लोग ध्यान रखेंगे। प्रश्न नंबर सत्रह देखेंगे, फ्लोराइड वर्ग की बायोकेमिकल औषधि कौन सी है। फ्लोराइड वर्ग की बायोकेमिकल औषधि कौन सी है? सत्रह नंबर प्रश्न का बी विकल्प सही होगा, कालकेरिया फ्लोरिका। कालकेरिया फ्लोरिका यानी सत्रह नंबर प्रश्न का आपका बी विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर अट्ठारह देखेंगे, मीर मेरियोट्स वर्ग की मुख्य औषधि कितनी है? मेरियोट्स वर्ग की मुख्य औषधियाँ कितनी हैं? अट्ठारह नंबर प्रश्न का ये विकल्प सही होगा, दो होती हैं। कितनी होती हैं? दो। प्रश्न नंबर उन्नीस देखेंगे, उन्नीस नंबर प्रश्न में दिया हुआ है कि दार्शनिक शक्ति की औषधि में प्रयुक्त किया जाता है। प्रश्न नंबर उन्नीस का डी विकल्प सही होगा, एक भाग बायोकेमिकल प्लस नौ भाग दुग्ध शर्करा। एक भाग बायोकेमिकल और नौ भाग दुग्ध शर्करा जो है इसमें प्रयुक्त किया जाता है। प्रश्न नंबर बीस देखेंगे, बीस नंबर प्रश्न में दिया है कि होम्योपैथी औषधि के निर्माण में उनकी किस कर्म की से पोटेंसी बढ़ाई जाती है? उनकी किस कर्म से पोटेंसी बढ़ाई जाती है? तो सी होगा दार्शनिक कर्म, सी विकल्प सही हो जाएगा, दार्शनिक कर्म से जो है पोटेंसी को बढ़ाया जाता है। प्रश्न नंबर ट्वेंटी वन देखेंगे, इसमें दिया हुआ है होम्योपैथी चिकित्सा पद्धति में जीवन शक्ति का सिद्धांत कौन सा है? ट्वेंटी वन नंबर प्रश्न का सी विकल्प सही होगा, theory of vital force, theory of vital force C विकल्प सही हो जाएगा, टिक कर लीजिए। प्रश्न नंबर ट्वेंटी टू, होम्योपैथी चिकित्सा पद्धति में शक्तिकरण का कौन सा सिद्धांत है? तो इसमें बाईस नंबर प्रश्न का आपका डी विकल्प सही होगा, ड्यूट्राइन ऑफ ड्रग डायमिनाइजेशन जो है इसका विकल्प डी सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर ट्वेंटी थ्री देखेंगे, होम्योपैथी चिकित्सा पद्धति में जीवन शक्ति का कौन सा सिद्धांत है? जीवन शक्ति का कौन सा सिद्धांत है? ट्वेंटी थ्री नंबर प्रश्न का आपका बी विकल्प सही हो जाएगा, theory of vital force, theory of vital force जो है आपका सही होगा बी विकल्प। प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर, होम्योपैथी चिकित्सा पद्धति में सभी व्याधियों का कारण किसे माना जाता है? होम्योपैथी चिकित्सा पद्धति में सभी व्याधियों का कारण किसे माना जाता है?
तो इसे में दिया हुआ है सोरा। सोरा जो होता है सभी व्याधियों का कारण इसे होम्योपैथी में मान लिया जाता है। प्रश्न नंबर 25, आयुर्वेद में वात पित्त कफ के समान होम्योपैथी किस दोष को माना जाता है? आयुर्वेद में वात पित्त कफ को मानते हैं और होम्योपैथी में किसे माना जाता है? दोनों में डिफरेंस है तो बता देंगे। 25 नंबर प्रश्न का डी विकल्प सही हो जाएगा। इसमें सोरा है और फिश, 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 फिश है और उसके बाद साइकोसिस है, उपयुक्त सभी, तो डी विकल्प आपका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 26, होम्योपैथी में औषधि का परीक्षण किस पर किया जाता है? होम्योपैथी में औषधि का परीक्षण किस पे किया जाता है? सभी लोग comment कर देंगे जो लोग जान रहे हैं किस पे किया जाता है। तो इसमें दिया हुआ विकल्प है पशुओं पर, पक्षियों पर, स्वस्थ मनुष्यों पर, उपयुक्त किसी पर नहीं। सत ट्वेंटी सिक्स का कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? सी विकल्प सही हो जाएगा। स्वस्थ मनुष्यों पर जो है इसका परीक्षण किया जाता है। सी विकल्प को सभी लोग टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर 27 बताएंगे। 27 नंबर प्रश्न में है होम्योपैथी में औषधि का परीक्षण मनुष्य पर किया जाता है क्योंकि। 27 का डी विकल्प सही होगा। सूक्ष्मतम लक्षण मनुष्य ही बता सकता है, मनुष्य ही मेंटल सिस्टम बना सकता है। औषध की मात्रा जानवरों पर भिन्न हो सकती है, उपयुक्त सभी। तो होम्योपैथी में औषधि का परीक्षण मनुष्य पर किया जाता है क्योंकि ये सारी चीज़ें होती हैं, तो इसका डी विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 28 देखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण होगा। डॉक्टर हेनीमैन ने सन 1970 से 1805 तक कितनी औषधियों पर परीक्षण किया था? 1970 से 1805 तक कितनी औषधियों पर परीक्षण किया था डॉक्टर हेनीमैन साहब ने? तो 28 का आपका बी विकल्प सही हो जाएगा। 60 औषधियों को इन्होंने परीक्षण करके जो है प्रूव्ड कर दिया था कि ये मानव के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण आय homeopathic औषधि है। डॉक्टर हेनीमैन ने सर्वप्रथम लैटिन भाषा में कौन सी पुस्तक लिखी? 29 का बी विकल्प सही होगा, इसे आप लोग टिक कर लेंगे। नंबर 30 देखेंगे, फेगमेंटा डीबी रीबस डीबी रीबस का प्रकाशन किस सन में हुआ? तीस नंबर प्रश्न का सी विकल्प सही होगा, 1805 ईस्वी में। प्रश्न नंबर थर्टी वन देखेंगे, मैग्नीशिया फास्फोरिका किन लक्षणों में दी जाती है? वो कौन से लक्षण दिखाई देते हैं तो मैग्नीशिया फास्फोरिका दी जाती है, जैसे अनिद्रा है, छदी है, त्रिशूल है, उपयुक्त सभी है, तो मैग्नीशिया फास्फोरिका नामक औषधि जो है होम्योपैथी दिया जाएगा। प्रश्न नंबर थर्टी टू देखेंगे, नीट्रम फास्फोरिकम किन लक्षणों में दी जाती है? नीट्रम फास्फोरिकम किस लक्षणों में दी जाती है? थर्टी टू का डी विकल्प सही होगा, यानी उदरशूल, कटिशूल, संधिशूल, उपयुक्त सभी। जब कहीं भी आपके उदर यानी पेट में दर्द होगा, कमर में दर्द होगा, जोड़ों में दर्द होगा, तो नीट्रम फास्फोरिकम नामक औषधि होम्योपैथी में दिया जाएगा। प्रश्न नंबर थर्टी थ्री देखेंगे, फेरस फार फेरम, प्रश्न नंबर थर्टी थ्री देखेंगे, फेरम फास्फोरिकम किन लक्षणों में दी जाती है? थर्टी थ्री का डी विकल्प सही होगा। इसमें कास में भी देंगे, श्वास में देंगे, श्वासनक ज्वर में भी देंगे, तो उपयुक्त सभी यानी डी विकल्प सही हो जाएगा। इसे आप लोग टिक करिएंगे। प्रश्न नंबर थर्टी फोर देखेंगे, कैल्सी फास्फोरिकम किन लक्षणों में दी जाती है? चौंतीस नंबर प्रश्न का डी विकल्प सही होगा, उपयुक्त सभी यानी कांस में देंगे, रक्त प्रदर, अपस्मार, उपयुक्त सभी सारी चीज़ों में इसे आप लोग दे सकते हैं। प्रश्न नंबर पैंतीस देखेंगे, दासमक क्रम की औषधि के सम्मुख क्या प्रतीक लिखा जाता है? पैंतीस नंबर प्रश्न का ये विकल्प सही होगा, एक्स से जो है इसे इंगेज किया जाता है। प्रश्न नंबर थर्टी सिक्स, प्रश्न नंबर थर्टी सिक्स दिया है कि सतक्रम औषधि के सम्मुख क्या प्रतीक लिखा जाता है? छत्तीस नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा? तो इसका डी विकल्प सही होगा, यानी सी लिखा जाता है। सतक्रम औषधि के सम्मुख सी लिखा जाता है, डी विकल्प सही। पाँच सौ शक्ति वाली क्रम की औषधि के लिए क्या प्रतीक लिखा जाता है? थर्टी सेवन का सी विकल्प सही होगा, डी लिखते हैं। क्या लिखते हैं? डी लिखते हैं। सतक्रम के लिए सी और पाँच सौ के लिए डी लिखते हैं। प्रश्न नंबर थर्टी एट देखेंगे, एक हजार शक्ति वाली कर्म की औषधि के लिए क्या प्रतीक लिखा जाता है? अड़तीस नंबर प्रश्न का आपका सी विकल्प सही होगा, यानी यम लिखते हैं, यम से इसे बताया जाता है। प्रश्न नंबर थर्टी नाइन देखिए, दस हजार शक्ति वाली क्रम की औषधि के लिए क्या प्रतीक लिखा जाता है? थर्टी नाइन का बी विकल्प सही होगा, टेन यम, टेन यम लिखा जाता है। प्रश्न नंबर चालीस देखेंगे, पचास हजार शक्ति वाली क्रम की औषधि के लिए क्या प्रतीक लिखा जाता है? पचास हजार शक्ति वाली औषध के, के लिए क्या प्रतीक लिखा जाता है? चालीस नंबर प्रश्न का बी विकल्प सही होगा, फिफ्टी एन डी एम, ये चीज़ें जो है लिखा जाएगा। प्रश्न नंबर फोर्टी वन देखेंगे, दस लाख शक्ति वाली क्रम के लिए किस दवा के क्या प्रतीक लिखा जाता है? दस लाख शक्ति क्रम की औषध के लिए क्या प्रतीक लिखते हैं? इकतालीस नंबर प्रश्न का बी विकल्प सही होगा, टेन सी एम लिखा जाता है। कितना लिखा? टेन सी एम लिखा जाता है, इसे नोट कर लेंगे। प्रश्न नंबर फोर्टी टू, पाँच लाख शक्ति वाली क्रम की दवा के लिए क्या लिखा जाता है? फोर्टी टू नंबर प्रश्न में क्या सही होगा? फोर्टी टू नंबर प्रश्न में ये विकल्प सही होगा, फाइव सी एम। प्रश्न नंबर फोर्टी थ्री देखेंगे, सोरा दोष का शरीर में क्या लक्षण होता है? फोर्टी थ्री नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा? डी विकल्प सही होगा, यानी चर्म में विदार होना, वर्ण होना, खुजली होना, उपयुक्त सभी ये लक्षण दिखाई देते हैं तो आपको ये चीज़ें करनी होंगी। सोरा दोष का लक्षण आपको समझ में आना चाहिए। सोरा दोष के निवारण के लिए कौन सी औषधि प्रयोग करेंगे होम्योपैथी में? चौवालीस नंबर प्रश्न का डी विकल्प सही हो जाएगा। इसमें सिलिका देंगे, फास्फोरस देंगे और लाइकोपोडियम दिया जाएगा। उपयुक्त सभी ये चीज़ें तीन औषधियाँ देंगे तो आपका ये दोष का निवारण हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देख फोर्टी फाइव देखेंगे, सिफिलिस दोष के निवारण के लिए औषधि है तो नेट्रम्यूर है, ग्रेफाइटिस है और साइकोपोडियम है, उपयुक्त सभी, तो इसका डी विकल्प सही हो जाएगा। फोर्टी फाइव का डी विकल्प आपका टिक हो जाएगा, सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर थर्टी सिक्स देखेंगे, मूत्र विकार संबंधी व्याधि में कौन सी औषधि दी जाती है? फोर्टी सिक्स का सी विकल्प सही होगा, natrum sulphuricum, natrum sulphuricum. Forty six का आपका सी विकल्प सही होगा, नेट्रम सल्फ्यूरिकम ये हो जाएगा, इसे नोट कर लेंगे। प्रश्न नंबर फोर्टी सेवन देख लेंगे, नेत्र रोग में कौन सी औषधि दी जाती है? फोर्टी सेवन का सी विकल्प सही होगा, कालकेरिया फ्लोरिका जो है दिया जाता है। प्रश्न नंबर फोर्टी एट देखेंगे, दंत रोग में कौन सी औषधि दिया जाता है?
दांत की बीमारी में कौन औषधि देंगे? तो इसमें दिया जाएगा मैग्नीशिया फास्फोरिका, ये वाला विकल्प आपका सही हो जाएगा। फोर्टी एट का ये विकल्प टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर फोर्टी नाइन देखेंगे, कुकुर खांस में दी जाने वाली homeopathic औषधि है। कुकुर खांस में दी जाने वाली homeopathic औषधि है कौन सी है? फोर्टी नाइन का बी विकल्प सही हो जाएगा, इसे आप लोग टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर फिफ्टी देखेंगे, किस रोग में सीपिया थर्टी का प्रयोग करते हैं? सीपिया थर्टी का प्रयोग कौन सी बीमारी में करेंगे? श्वसन में करेंगे, कैंसर में करेंगे, अनावर्त में करेंगे, उपयुक्त सभी। तो इसका डी विकल्प सही हो जाएगा, टिक कर लेंगे। धन्यवाद।